Hello everyone, welcome to world updates. मैं हूं Shashank Lakhera. अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बिल्कुल जो है सब्सक्राइब कर दो। Saudi Arabia, जब भी Saudi Arabia का नाम आता है तो ऑयल के बारे में बिल्कुल आप सोचते होंगे, क्योंकि Saudi Arabia में ऑयल के आपको सबसे अच्छे भंडार देखने को मिलेंगे। सेकंड लार्जेस्ट जो ऑयल रिजर्व है वो आपको Saudi Arabia के पास देखने को मिलेगा। फर्स्ट पे आपको देखने को मिलेगा वेनेजुएला। लेकिन Saudi Arabia ने रिसेंटली एक मेजर जो है चेंज कर दिया और इसके बाद से मुस्लिम वर्ल्ड में काफ़ी पैनिक फैल गया। आज के समय बहुत सारे देश Saudi Arabia के आपको अगेंस्ट में देखने को मिलेंगे। एक बार Saudi Arabia को मैप पे देख लो और Saudi Arabia में ना आपको दो मेजर जो जगह है वो देखने को मिलेगी, एक है मक्का और एक है मदीना। बेसिकली Muslims के लिए सबसे ज़्यादा पवित्र जगह जो है मक्का और मदीना माना जाता है, ये इनके तीर्थ स्थल है। लेकिन रिसेंटली जो अनाउंसमेंट Saudi Arabia ने करी है उसके बाद से आपको एक पैनिक देखने को मिलेगा। बहुत सारे जो लोग हैं वो आलोचना कर रहे हैं, बहुत सारे लोग यहाँ पे ये कह रहे हैं कि Saudi Arabia अपनी मनमानी कर रहा है। इसके साथ साथ जो Islam धर्म है उसको जो है कमज़ोर करने की बात करी जा रही है। अब आप पूछोगे कि ऐसा क्या कर दिया Saudi Arabia ने। देखिए, recently ministry of Islamic affair, जो कि Saudi Arabia के इस्लामिक अफेयर मंत्रालय है, उसने यहाँ पे एक पोस्ट करा, उसने एक गाइडलाइन जो है जारी कर दी कि होली मंथ जो है Ramazan का, उसमें आपको इन गाइडलाइंस को जो है फॉलो करना है। इन गाइडलाइंस को फॉलो करना आप लोगों के लिए मैंडेटरी है, आपको फॉलो करना ही करना है। इसके बाद से मुस्लिम वर्ल्ड में आपको काफ़ी एंगरनेस देखने को मिलेगा, Saudi Arabia के खिलाफ काफ़ी गुस्सा देखने को मिलेगा। वो यहाँ पे ये कह रहे हैं कि Saudi Arabia और मोहम्मद बिन सलमान जो यहाँ के प्रिंस हैं वो अपनी मनमानी करते हैं, वो यहाँ पे कुछ भी कर रहे हैं। हालांकि देखिए, इसका एक रीज़न तो मैं आपको अभी यहाँ पे बता देता हूँ, 2050 तक Saudi Arabia में ऑयल जो है पूरे तरीके से ख़त्म हो जाएगा और Saudi Arabia के लिए ये काफ़ी बड़ी वजह है, क्योंकि जब तेल ख़त्म होगा तो उनके पास जो है रेवेन्यू कुछ यहाँ पे जनरेट होगा नहीं। तो Saudi Arabia अब जो है चेंजेस कर रहा है अपने देश में। इसके पहले भी उन्होंने एक चेंजेस की थी जब उन्होंने फीमेल को जो है ड्राइविंग यहाँ पे अलाउ कर दी थी। पहले Saudi Arabia में जो वुमेन्स हैं वो ड्राइव नहीं कर सकती थी, लेकिन रिसेंटली उन्होंने जो है जो वुमेन्स हैं उनको परमिट दिया कि आप जो है बिल्कुल यहाँ पे ड्राइव कर सकते हो। और Saudi Arabia में अब जो है आपको फीमेल ड्राइवर्स भी देखने को मिलेगी। और देखिए रिसेंटली अगर आप देखोगे तो Saudi Arabia और ईरान के बीच में सालों पुरानी जो राइवलरी चल रही थी ना, सालों पुरानी जो इनकी दुश्मनी थी वो भी यहाँ पे खत्म हो गई। इन्होंने वापस जो है दोस्ती कर ली और चाइना ने जो है ये दोस्ती यहाँ पे करवाई है। देखिए आज के समय Saudi Arabia अपने नियमों पे एक बहुत बड़ा चेंजेस जो है करते आ रहा है। धीरे धीरे करके उन्होंने कई सारे जो है चेंजेस करे हैं, लेकिन रिसेंटली जो इन्होंने चेंजेस करे उसके बाद पूरी दुनिया भर के जो मुसलमान हैं वो यहाँ पे ये कह रहे हैं कि Saudi Arabia जो है अपनी मनमानी यहाँ पे करता है। ये क्या बात हुई कि जो प्रेयर्स है वो यहाँ पे ब्रॉडकास्ट नहीं होंगी और आप जो है इफ्तार यहाँ पे मॉस्क के अंदर नहीं कर सकते। तो इस तरीके से पूरे 10 पॉइंट जो है इन्होंने यहाँ पे बताए हैं और Saudi Arabia के लोगों को ये जो है बिल्कुल यहाँ पे फॉलो करने होंगे। लेकिन सबसे पहले आपको समझना होगा Ramzan को। Ramzan, Ramadan अलग अलग वर्ड जो है यहाँ पे बोले जाते हैं। ये इस्लामिक कैलेंडर का नाइन्थ मंथ होता है। मुस्लिम जो भी दुनिया भर के हैं वो इस मंथ में फास्टिंग करते हैं, प्रेयर करते हैं, रिफ्लेक्शन कम्युनिटी। बेसिकली इस महीने का मतलब यहाँ पे ये है कि हम कोई भी यहाँ पे बुरा काम ना करें। ऐसा बताया जाता है कि ये जो नाइन्थ मंथ है इसी समय जो है कुरान यहाँ पे पूरी हुई थी और रमज़ान के जो आखिरी दस दिन होते हैं वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। अब देखिए जो एनालिस्ट है ना सामी हमीद, उन्होंने यहाँ पे ये कहा है कि जिस तरीके के ये चेंजेस कर रहे हैं ये एक मूव है कि Saudi Arabia अपने आप को शिफ्ट कर रहा है नई Saudi Arabia की तरफ। देखिए वहाँ पे जो रिस्ट्रिक्शंस हैं वो आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे, लेकिन अब धीरे धीरे करके Saudi Arabia ने बहुत सारे रिस्ट्रिक्शन को जो है बिल्कुल यहाँ पे अलग कर दिया। हालांकि कई सारे लोग तो यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि जो मेजर पिलर है Islam का उसी को जो है यहाँ पे इन्होंने हिलाने की कोशिश कर दी। मतलब जो सदियों से यहाँ पे चला आ रहा है Saudi Arabia ने उसको जो है पूरे तरीके से यहाँ पे चेंज करने की कोशिश करी है। इस्लामिक जो मिनिस्टर है उन्होंने एक रेगुलेशंस का सेट जो है यहाँ पे इशू कर दिया, रिस्ट्रिक्शन यहाँ पे लगा दिया कि रमजान के समय आप किन चीज़ों को कर सकते हो, किन चीज़ों को आपको जो है नहीं करना है। बेसिकली ये पूरा रमजान का जो है एक महीना होता है और इसमें जो लोग हैं वो यहाँ पे फास्टिंग करते हैं, रात में जो है यहाँ पे खा लेते हैं, लेकिन दिन भर जो है उनको फास्ट यहाँ पे करना होता है। अब इन्होंने क्या क्या चेंजेस करे हैं, तो सबसे पहले इन्होंने जो डोनेशंस हैं उस पर यहाँ पे बैन लगा दिए। मतलब देखिए मॉस्क में क्या होता है, डोनेशन दी जाती है, इफ्तार के लिए डोनेशंस कलेक्ट किए जाते हैं, उस पर जो है सऊदी की सरकार ने बैन लगा दिया कि ये बिल्कुल भी नहीं होगा। इसके साथ साथ मॉस्क में कोई भी सनसेट के बाद इफ्तार नहीं होने वाला, इस पे बिल्कुल जो है यहाँ पे प्रोहिबिशन लगा दिया। इसके बाद इन्होंने ये कहा कि प्रेयर जो है वो बिल्कुल यहाँ पे ब्रीफ में होंगी, बच्चे बिल्कुल यहाँ पे मॉस्क में अलाउ होंगे नहीं कि वो प्रे, प्रेयर यहाँ पे करें। आप अपने प्रेयर के दौरान आप अपने बच्चों को जो है घर पे छोड़ के आएँ। देखिए इसका एक रीज़न यहाँ पे ये भी है कि बहुत सारे जो प्रेयर्स लोग यहाँ पे करते हैं उसमें डिस्टर्ब होता है तो बच्चे लोग यहाँ पे डिस्टर्ब करते हैं, इस वजह से इन्होंने यहाँ पे इस चीज़ को कहा है। एक बात इन्होंने और करी कि जो वर्शिपर्स हैं, जो यहाँ पे आ, लोग यहाँ पे आएंगे ना, उनको अपना आइडेंटिफिकेशन बिल्कुल यहाँ पे लेके आना होगा, बिना आइडेंटिफिकेशन के आप जो है अंदर नहीं जा सकते। और देखिए इन्होंने सबसे इम्पोर्टेंट जो है जिस पे बहुत ही ज़्यादा विवाद आपको देखने को मिलेगा, लाउड स्पीकर पे बैन लगा दिया। मक्का मदीना को छोड़ के वहाँ पे भी वॉल्यूम्स जो है बिल्कुल यहाँ पे कम होंगी, तभी आप जो है प्रेयर्स यहाँ पे कर सकते हो। और बाकी जो मॉस्क है वहाँ पे आप लाउड स्पीकर बिल्कुल भी यूज़ नहीं कर सकते। इसके साथ साथ जो प्रेयर्स हैं उनको कोई भी ब्रॉडकास्ट नहीं करेगा, मतलब सोशल मीडिया पे उसको आप नहीं दिखा सकते। इसके साथ साथ न्यूज़ चैनल्स में भी जो है उसको बिल्कुल भी नहीं दिखाया जाएगा। लेकिन अब आप यहाँ पे ये बोले कि Saudi Arabia ये चेंज कर क्यों रहा है, इससे Saudi Arabia को क्या यहाँ पे बेनिफिट होगा। देखो आपको पता होगा कि 2050 तक Saudi Arabia में जो तेल है वो पूरे तरीके से यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद Saudi Arabia क्या करेगा, तो Saudi Arabia आज के समय अपने देश को, अपनी जो कंट्री है उसको एक टूरिस्ट अट्रैक्शन के रूप में जो है डेवलप करना चाहता है। इसके साथ साथ वो बिजनेस हब जो है डेवलप करना चाहता है। देखो Saudi Arabia के जो प्रिंस है ना, मोहम्मद बिन सलमान, उनने पहले ही यहाँ पे कहा था कि हम जो है Saudi Arabia को सिंगापुर के रूप में यहाँ पे डेवलप करेंगे। और एक चीज़ आप ये समझो कि जिद्दा टावर भी जो है वहाँ पे बनाया जा रहा है। Saudi Arabia में एक जगह है जिद्दा, जिद्दा टावर की जो बिल्डिंग है वो पूरी पूरी एक किलोमीटर की होगी। अभी के लिए सबसे टॉलेस्ट बिल्डिंग आपको बुर्ज खलीफा देखने को मिलेगी, लेकिन आने वाले कुछ ही समय में जो वर्ल्ड टॉलेस्ट बिल्डिंग का जो टैग है ना वो Saudi Arabia के पास जा सकता है। इसके साथ साथ इलॉन मस्क ने भी यहाँ पे ये अनाउंसमेंट कर दी है कि हम जो है अपना ऑफिस बुर्ज खलीफा से भी यहाँ पे ऊंचा बनाने वाले हैं। तो आने वाले समय में Saudi Arabia को एक पूरा बिजनेस हब के रूप में जो है यहाँ पे डेवलप करना चाहते हैं। और देखिए अगर इनको पैसे कमाने हैं ना, आने वाले समय में इनको कुछ ऐसा ही यहाँ पे करना होगा, क्योंकि 2050 तक इनके पास ऑयल जो है पूरी तरीके से यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद ये लोग क्या करेंगे, इनके पास कुछ काम बचेगा नहीं। तो इसलिए या तो इनको टूरिस्ट हब यहाँ पे डेवलप करना होगा, इसके साथ साथ या तो इनको जो है बिजनेस हब यहाँ पे डेवलप करना होगा, जिससे काफ़ी सारे पैसे जो है वहाँ की सरकार कमा सके। तो एट लास्ट आई होप आपको जो है इस वीडियो में काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। आप अपने ओपिनियन लिखिएगा ज़रूर। इसी के साथ ये तंत्र इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।